हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel V P S lecture पर। दोस्तों आज हम आपको अनुप्रास अलंकार की परिभाषा बताएंगे, जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए आपसे बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आप या कक्षा दस में हो या कक्षा बारह में, आपको दो नंबर हिंदी में मिलने वाले हैं इस परिभाषा से। आपको इस परिभाषा को अपने नोट्स में लिख लेना है और याद कर लेना है, उदाहरण को भी लिख लेना है और याद कर लेना है। अगर आपने अभी तक हमारे अनुप्रास अलंकार और सभी अलंकारों की परिभाषा नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, और छंद की परिभाषाएं नहीं देखी हैं उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, और रस का भी डिस्क्रिप्शन में मिल लिंक मिल जाएगा। तो आपको जाना है और सभी वीडियो को देखना है, क्योंकि आपके दो नंबर के रस आते हैं, दो नंबर का छंद और दो नंबर का अलंकार, आपका छः नंबर हो जाता है मात्र एक छोटी सी परिभाषा और एक छोटा सा उदाहरण से। तो चलते हैं अनुप्रास अलंकार की परिभाषा की ओर। तो परिभाषा इसकी कहती है, जब एक ही वर्ण, वर्ण आप समझ सकते हैं, एक ही वर्ण, ये क्या है पूरा, ये एक ही शब्द है, एक ही शब्द है। जब एक पूरा शब्द है और जा केवल वर्ण है, जब एक ही वर्ण या अक्षर, या अक्षर मान लीजिए जा यहाँ पर अक्षर है, बा यहाँ पर अच्छा है, लेकिन दोनों को मिला देंगे तो क्या हो जाएगा, शब्द हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, या अक्षर बार बार आए तो अनुप्रास अलंकार होता है। जब एक ही वर्ण या अक्षर बार बार आए तो वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। तो तर, उदाहरण देख सकते हैं, यहाँ पर वर्ण या अक्षर, ता यहाँ पर अक्षर है या वर्ण है, तो ये बार बार आया है, आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी ता, यहाँ पर भी ता, यहाँ पर भी ता। ठीक है, तो इसका क्या उदाहरण हो गया, तरनी तनुजा तट तमाल तरवर बहुत छाए। ठीक है, आपको ये बोर्ड परीक्षा में लिख देना है। अगर आपको ये नहीं याद हो रहा तो ये वाला लिख देना। आप देख सकते हैं इसमें भी वर्ण और अक्षर बार बार आया है, एक दो तीन चार, इसमें बार बार वर्ण और अक्षर आया है, तो इसको भी लिख देना आपको बोर्ड परीक्षा में। सम सुमरन सुख कर सूजस ना थोर। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो एक बार लाइक और शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।